हेलो स्टूडेंट, तो आज हम करें हैं Mechanical properties of solid के neet pyq, और जो हम pyq करेंगे साथ के साथ तो आपको ncert से भी शो करते रहेंगे कि वो ncert में से कहाँ से आए हुए क्वेश्चन हैं। तो अब आगे बढ़ने से पहले अगर आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है NEET exam के लिए तो डिस्क्रिप्शन में एप्लीकेशन का लिंक है, उसे डाउनलोड करके आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम सबसे पहले जो क्वेश्चन देखें वो 2019 का क्वेश्चन नंबर 1 है। When a block of mass M is suspended by a long wire of length L, the length of the wire become L plus L. The elastic potential energy in the extended wire will be mgl, mg, capital L, sorry mg, so half mgl या फिर हाफ mgl। तो यहाँ पर ये बताना कि ये सर हम आई इसको रीड करते हैं कि स्मॉल आई लिखा है, तो mgi, mgl, half mgi या फिर हाफ mgl क्या आएगा यहाँ पर। तो सिंपल सा समझिए, यहाँ पर यहाँ पर क्या होगा कि जैसे हम इलास्टिक वायर जो पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होती है वो क्या कहते हैं, half into stress into strain ऐसे करके कहते हैं, या, या फिर यंग मॉडुलस इंटू स्ट्रेन का स्क्वायर। तो इस टाइप से करते हैं। जब इसको करेंगे तो हमारे सामने जो आंसर निकल कर आएगा वो आएगा हाफ एम जी एल। अब क्या ये ncert में दिया हो, तो ncert में बिल्कुल दिया हुआ है। ये देखिए इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी ncert के पेज नंबर 244 पे दिया हुआ है। फिर ये भी बताया भी गया कि half into Y into L का स्क्वायर इंटू ए एल या फिर Young modulus into strain square into volume of the wire. तो इस टाइप से ये वाला फॉर्मूला जो है वो लगेगा। और यहाँ पर ये सिंपल बताया गया है U is equal to half into work done by gravity लग जाएगा एम जी, और ये हाफ एड हो गया तो ये एम जी आई लग जाएगा। तो ये चीज़ क्लियर हो चुकी होगी। इस टाइप से हमारा आंसर जो है वो निकल कर आ जाएगा। ओके भैया, नेक्स्ट हम बात करते हैं neet 2019 जो उड़ीसा स्टेट के लिए एग्जाम हुआ था उसमें से यहाँ पे बोला गया कि stress strain curve are drawn for the two different material X and Y, यानी दो एक्स एंड वाई अलग अलग मटेरियल के स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व जो है वो ड्रॉ किया गया। It is observe that the ultimate strength point and the fracture point are close to each other for the material X, यानी जो एक्स मटेरियल है उसके लिए क्या है, जो स्ट्रेंथ पॉइंट है यानी जो अल्टीमेट स्ट्रेंथ पॉइंट है और जो उसका फ्रैक्चर पॉइंट है वो काफ़ी एक दूसरे के पास में है, बट जो वाई मटेरियल है उसके लिए ये दोनों एक दूसरे से दूर हैं। तो हमें बताना है कि ये मटेरियल एक्स एंड वाई कौन से हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं क्या ये प्लास्टिक डक्टाइल है, डक्टाइल ब्रिटल है, ब्रिटल डक्टाइल है या फिर ब्रिटल एंड प्लास्टिक है। तो सिंपल समझिए, सबसे पहले हमें देखना है कि स्ट्रेंथ पॉइंट और फ्रैक्चर पॉइंट किसके अंदर बिल्कुल पास पास में होते हैं, क्लोज टू ईच अदर किस में होते हैं, तो वो होते हैं ब्रिटल के अंदर। अब ब्रिटल ये दो पॉइंट आ गए तो ये हमारे दो ऑप्शन हट जाएंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि एक दूसरे से दूर किस में होते हैं, तो वो होते हैं डक्टाइल के अंदर। तो हमारा आंसर जो निकल कर आएगा वो आएगा ऑप्शन थर्ड। अब क्या ये ncert में दिया हुआ है? बिल्कुल दिया हुआ है। यहाँ पर ये स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व है, ऊपर जो इसी में पेज में डायग्राम भी बनाया गया, बट यहाँ पर ध्यान से देखिए वहाँ पे एक्स एंड वाई है, वहाँ पे यहाँ पे देखिए if the ultimate strength and fracture point D in are close the material are said to be brittle, यानी यहाँ पे अल्टीमेट स्ट्रेंथ एंड जो फ्रैक्चर पॉइंट है वो अगर क्लोज रहेंगे तो उसको ब्रिटल बोलेंगे, अगर फार अपार्ट रहेंगे तो उसको डक्टाइल बोलेंगे। ncert में साफ साफ लिखा गया। क्लियर हो गया? ओके, यही यहाँ पर जो है वो दिखाया गया इस टाइप से करके, ये चीज़ क्लियर हो चुकी होगी, ये सॉल्यूशन आपको बता दिया गया है। ओके भैया, अब हम आ चुके हैं नेक्स्ट neet 2020 के एग्जाम में। क्वेश्चन क्या दिया गया है, a wire of length L, area of cross section A है, if hanging from the fixed port, the length of the wire change to L1 when the mass M is suspended from its free end, The expression for Young modulus, Young modulus का एक्सप्रेशन क्या होगा अगर यहाँ पर इसमें जो है वो इसकी वायर की लेंथ चेंज हो जाती है, अगर हम एम सस्पेंडेड वास वहाँ पे लगा देते हैं तो। M G L one upon में A L, M G L one minus L upon में ए एल, या फिर एम जी एल अपॉन में ए एल वन, या फिर एम जी एल अपॉन में A L minus A L one minus L. तो यहाँ पर सिंपल बता देता हूँ, जब इसको हम सोल्व करेंगे तो हमारे सामने जो आंसर निकल कर आएगा वो तो ये निकल कर, अब कैसे निकल कर आएगा वो आपको बता देता हूँ। तो यंग मॉडुलस में क्या होगा, स्ट्रेस ओवर स्ट्रेन रखेंगे, जब स्ट्रेस ओवर स्ट्रेन रखेंगे तो यहाँ पर लिखा है देखिए Young modulus for the material of the experimental wire, ये सारा वायर में बताया गया, तो ये एम जी, ये पाई आर स्क्वायर क्या है, एरिया ही तो है, तो ये एम जी ए एल अपॉन में डेल्टा एल, तो ये एम जी एल अपॉन में ए डेल्टा एल इस टाइप से लिखा गया, और डेल्टा एल क्या है, एल वन माइनस एल, तो इस टाइप से किया जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो स्ट्रेस हमारा एम जी ए हो गया, स्ट्रेन हमारा ये हो गया, Young modulus stress over strain ये आ गया एम जी एल ए और L one minus. N C E R T में वहाँ पे इस टाइप से डायरेक्ट लिखा है, यहाँ पर इस टाइप से इसको सोल्व किया गया, तो इस टाइप से हमारा आंसर आ जाएगा। क्लियर हो गया, ओके। 2021 में यहाँ से कोई भी क्वेश्चन इस चैप्टर से नहीं आया हुआ था। अब हम बात करते हैं 2022 की। 2022 में यहाँ पर assertion and reason question दिया गया है। assertion क्या बोला गया, the stretching of a spring is determined by the shear module of the material of the spring, यानी जो कोई भी स्प्रिंग है उसका स्ट्रेचिंग कैसे डिटरमाइन किया जाता है उसके shear मॉड्यूल से। सेकंड है a coil spring of copper has more tensile strength than the steel spring of the same dimension. अगर दोनों का डायमेंशन सेम है तो ये बोल रहे हैं कि जो कॉपर कोयल होगा उसमें टेंसाइल स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू स्टील। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं जो स्ट्रेचिंग ऑफ द स्प्रिंग होता है वो हमेशा shear मॉड्यूल से, ये बिल्कुल करेक्ट है, बट यहाँ पर ये उल्टा हो गया, हमारा जो स्टील होती है वो उसकी ज़्यादा टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है एज कंपेयर टू कॉपर। तो रीज़न क्या हो गया हमारा गलत, तो assertion करेक्ट है, assertion फॉल्स नहीं है। ऐसा रीज़न हमारा ये ट्रू बोल दिया, यहाँ पे गलत हो गया, रीज़न दोनों में ट्रू बोल दिया, ये गलत हो गया, रीज़न हमारा फॉल्स है, तो इस टाइप का एक ही ऑप्शन है, आंसर आ जाएगा ऑप्शन फोर्थ। अब क्या ये कहाँ पर दिया हुआ है, तो सबसे पहले बात करते हैं shear मॉड्यूल में। shear मॉड्यूल में यहाँ पे ये देखिए मॉड्यूल ऑफ रिजिडिटी बताया गया, या फिर इसको ऑपोजिट हो तो इलास्टिसिटी वगैरह आप देख सकते हो, ये यहाँ पर ये चीज़ें बताई गई है। ncert के पेज नंबर 242 में shear मॉड्यूल पूरा दिया गया है किस टाइप से, ये तो चीज़ यहाँ से क्लियर होती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि ये जो shear मॉड्यूल में जो टेंसाइल स्ट्रेंथ वगैरह दी है वो कौन, तो यहाँ पे देखो कॉपर जो है वो 42 दी गई है, स्टील की कितनी दी गई 84, तो मतलब जो स्टील है वो ज़्यादा स्ट्रेंथ है एज कंपेयर टू कॉपर, क्यों इसकी वैल्यू ज़्यादा है, तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गया। ये यहाँ पे टेबल 9.2 से क्लियर हो जाता है। अब यही चीज़ यहाँ पर जो है वो लिख के बताई गई कि true that the stretching of the यहाँ पे क्लियर है, but tensile strength of steel जो होती है वो मोर होती है देन द कॉपर, तो assertion ट्रू और रीजन जो हुआ फॉल्स वाला हो गया, क्लियर हो गया, ओके। नेक्स्ट अब हम आ चुके हैं 2023 के क्वेश्चन में। 2023 में क्वेश्चन बोला गया है let a wire be suspended from the ceiling, यानी एक वायर है उसको सस्पेंड कर देते हैं सीलिंग से, and stretched by the weight W। अब यहाँ पे उसको स्ट्रेच करते हैं, वेट W है attach to its free end the longitudinal stress at any point of the cross sectional area. तो यहाँ पे लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस पूछा है W by A, W by two A, जीरो या फिर टू डब्ल्यू ए अपॉन में ए। तो ये इस टाइप से इन्होंने दिया ऑप्शन, ये इस टाइप से डब्ल्यू बाई ए या फिर डब्ल्यू बाई टू ए या फिर जीरो है या फिर टू डब्ल्यू बाई ए, इस टाइप से दिया गया कि इनमें से कौन सा आएगा। तो इसमें जो आंसर आएगा वो आएगा डब्ल्यू बाई ए, आंसर आएगा ऑप्शन फर्स्ट। अब क्या ये ncert में दिया गया है, ncert में जो पॉइंट्स टू पॉइंटर होते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। देखो in case of wire suspended from the ceiling stretch under the action of the weight, यहाँ पर वेट जो है वो एफ लिखा गया है और हमारा जो क्वेश्चन था उसमें डब्ल्यू लिखा गया था। The tensile strength which is equal to the tension पर ये क्या निकल कर आया एफ बाई ए, यानी हमारा जो यहाँ पे वेट डब्ल्यू एफ दे दिया गया तो इसलिए अगर वो डब्ल्यू होता तो डब्ल्यू बाई ए आ जाता, तो वही चीज़ यहाँ पे दिया गया है। अब यहाँ पे ये देखो इस टाइप से निकाला गया लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस, इसको एफ एक्सटर्नल एरिया और यहाँ पे डब्ल्यू बाई ए करके निकाला गया, तो इस टाइप से हमारा आंसर आ जाएगा। क्लियर हो गया। तो ये चीज़ भी हमें अच्छे से देखनी होगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं 2023 में जो हमारा सेकंड जो मणिपुर स्टेट के लिए अलग से एग्जाम होता है उसका क्वेश्चन है। The amount of elastic potential energy per unit area of a steel wire of the length 100 centimetre to stretch is 1 millimetre, Young modulus ये इतना दिया गया है, तो हमें क्या बताना है, इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी बतानी है पर यूनिट में। अब यहाँ पे लेंथ कितनी है 100 है, चेंज इन लेंथ कितनी होगी 1 एम एम होगी, यंग मॉडुलस वगैरह दे दिया गया, इसको सोल्व करेंगे तो टेन बाय फाइव आएगा। और सबसे पहला क्वेश्चन देखा था वही है, ncert में आप देख सकते हो यहाँ पर W is equal to half into Young modulus हमारे पास में दिया हुआ, स्ट्रेन का स्क्वायर हो जाएगा और वॉल्यूम ऑफ द वायर, ये चीज़ क्लियर हो चुकी होगी। स्ट्रेन कैसे निकालते हैं, चेंज इन लेंथ वगैरह करके निकालते हैं, तो वो चीज़ भी आपको पता होगी। तो इस टाइप से हम जो इसको आंसर को निकाल सकते हैं। यहाँ पर ये देखो वाई स्ट्रेस ओवर स्ट्रेन होता है, elastic potential half into Young modulus और स्ट्रेन का स्क्वायर। स्ट्रेन क्या होता है, जो हमारा चेंज इन द जो लेंथ हो गया था वो वाला। तो यहाँ पर इस टाइप से इसको वैल्यू पुट करेंगे और ये टेन की पावर फाइव जो वो निकल कर आ जाएगी। इतने ही क्वेश्चन थे, बाय।